Sahiba ने बताया Angad को Garry का सच, जिसे सुनकर Angad हुआ शॉक।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल teri meri doriyaann में आप देख रहे हैं कि Angad Sahiba तक पहुंच जाता है और उसे इस तरह घायल देखकर बहुत परेशान हो जाता है। फाइनली Sahiba को होश आता है और Sahiba Angad को जो बताती है Angad उस पर विश्वास नहीं करता, लेकिन कई बार कहने के बाद Angad को ये पता है कि Sahiba कभी झूठ नहीं बोलती और Sahiba ने Angad को सारा सच बताया कि Garry जिंदा है, वो उसी होटल में है। साथ ही उसने ये भी बताया कि मन्नत और उसका भाई और कई लोग, वो होटल मैनेजर भी सब मिले हुए हैं और सनी सूद का सारा ड्रामा Garry ने ही करवाया था। Angad Sahiba की ये सारी बातें सुनकर शॉक्ड हो जाता है। उसे विश्वास ही नहीं होता कि उसका अपना भाई उसके साथ इतनी घटिया हरकत कर सकता है। यहाँ Angad और Sahiba फिर प्लान बनाते हैं उसी होटल में जाने का जहाँ पर Garry रुका हुआ है, ताकि वो सच खुद ब खुद देख सके। बड़ा ट्विस्ट ये है कि अभी दोनों को ये नहीं पता है कि Garry से ऊपर भी कोई है जो ये सारा ड्रामा करवा रहा है। ये सब कुछ करवा रहे हैं यश अंकल यानी Garry के पिता, और ये बात अभी तक Angad और Sahiba को नहीं पता चला है। आप देखेंगे आने वाले एपिसोड में Angad और Sahiba पहुंचेंगे होटल और यहाँ पर जल्द ही उनके सामने ये सच आएगा कि Garry के पीछे कोई जो कि Garry के इन सारी चीज़ों के करने के पीछे कोई और नहीं, यश अंकल का हाथ है।